और गाइस यह रहा हमारे होटिल का नाइट व्यू देख सकते हो इधर है यह पहाड और उसके निचे बहुत सारा घर लाइटिंग तो आज हमलो का मनाली प्रिप का लास्टे है बड़ा दुख के साथ बोलना पड़ रहा है कि यहां से जा नहीं कर दो पर जाना पड़ रहा है साथ हम लग कुछ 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 करनाais चाहते हैं मतलãos कहा हम लोग ग्यूज ही थे हैं और कभी फ्यूटर में आएंगे तो आप लोग है जाएगा ठोड़ा चल दिखाते हैं हम लोग कौन सा होटेल में स्टेक ही थे यह हम लोग का होटेल जहां पर हम लोग स्टे की है होटेल डिपी ड्रीम मना लिगा तो चली आंदर जा के देखते है कई से होटेल यह हम लोग का होटेल और यह है एंटरंस ने दिपी का मुझे वैलकाम कर रही साइड दरवाजा खल के तो यह है वेटिंग होल और हमारे टीम मेंबर्स हम लोग का चेक आउट है और काम खताम नहीं है तो यह लग थोड़ा कुछ-कुछ काम बागी था उसको काम कर रहे है और इधार है रेसीप्शन और यह रहा यहां का डाइनिंग होल और कुछ-कुछ गेस्ट आ रहे हैं अभी आप लोग यहां का डाइनिंग होल अप लोग यहां अगर स्टे का रहोगे तो यहां के खाना खा सकते हो चलिए अंदर जाते हैं रूम अपना दिखाते हैं अभी चले हुग का दू खाते हैं और साड़ानि है कुछ तूरिस्स आ थे हैं तो हमसे कुछ-कुछ दें यह है तो आप लोग कहा है हो हाई यह तो आप लोग है अगोग है सब्सक्राइट आपकेश के थरू है यहां आप लोग फर्के नीच नीच हम लोगा सेकंड तॉर में था टोप में हम लोग पहुंच यह थाख गए चरते चरते तो यह है यहां का रूम हम लोग का रूम इन लोग में चार रूम से तो यह है मनाली का DP अपिड्रीम्स होटल का रूम और सबसे पहला है यह डबल बेड आऊगे तो डबल बेड ही मिलेगा शिंगल आओ या डबल बेड ही मिलेगा तिर इधर अच्छा सा मुशन वाला इसलिए वह उतने बैक रेस्ट है बैक रेस्ट है तिर अच्छा डीजाइन पीड जाएं पर सब्सक्राइव फि⁉र आप लोक को अबने लेगा है ईसके बाद है अई intracement को छो । यह बड़ा साइड कब़र्ड है इसके बाद बेड का साइड का दोनों साइड में टेबल है तो दर कुछ-कुछ रखने के लिए है और फिल सबसे इंपोर्टेंट वार बातरूम बातरूम देखते हैं तो यह है डिप्की ड्रिंज का बातरूम रहती नीटे टीन हूं सब अच सबसे में इससे जदा इंपोर्टेंट चीज होता है जैसे कि पहाड़ी एरिया में आने से इंपोर्टेंट चीज वही होता है पहाड और स्नो मनाली में तो ही इंपोर्टेंट चीज आप लोग जब ही आओगे आप लोग यह स्क्रीन ऐसे पफान करोगे कि तुम लोग को आप लोग को यह भी मिलने वाला है यहां से यह बलकॉनी का तो चलते हैं बलकॉनी बलकॉनी का डौर इधार है तो यहां पर आप लोग बाइट के भी यहां पर आप लोग बाइट के भी एंजय कर सकते हैं चेर दो मिलेगा आप लोग को और यहां से देखिए बलकॉनी से मांटेन भ्यू वहां पर तो हम लोग तीन दिन थे तीन दिन ताक पूर स्नो अब लोग आज को जाधा ही दीख रहा है फिर यह भ्यू मिलने वाला है य हम टो तो थर्ड फलोर में थे इसले مल्ड़ यह सब Secret रॉतल को मांटें भी देखना था ऊपर नोग कोम प Olom सब्सक्राइब देखना है तो हम लोग को थर्ड फ्लोर का ही मलोव रूम्स दिये थे और हम लोग को बहुत पसंद भी आया है सबसे इंपोर्टेंट रहता है सब के लिए मतलब जैसे की दूर दूर से भी घुमने आते हैं तो हम लोग का खुद का पर्सनल एक्सपिरियेंस अब आप लोग के साथ शेयर करते हैं हम लोग आये थे टूर पाकेज के थूरू और हम लोग का कमपानी के नाम था टोफिल ट्राविल्स और हम लोग को प्रोवाइट किये थे माही जी माही बर माजी हम लोग को ये पैकेज प्रोवाइट किये थे अच्छा था अच्छा गेट किये हम लोग को मतलब हम लोग का जो नीट्स था उसको भी वो पूरा किये हम लोग को हम लो प्रवाइट किये अर इतना अच्छा होटेल दिये अर हम लोगा एक्सपिरेंस बहुत अच्छा था हम लोगा से कि फॉर नाइट नहीं टूर पांच मेंबर्स थे हम लोगा टोटल कोस्ट पड़ा था फॉर हम लोग को जो ड्राइवर मिले थे वह भी बहुत अच्छे थे संचय धी माटजी उनको भी बहुत-बहुत थांक्यू हम्लोग को भूमाए अच्छे से ट्रीट किये अस्पेशली मेरे को तो अच्छे से ट्रीट किये क्योंकि रात भर हम ही जाकि उनके साथ उनका कमपणी बन के आया है और यह लोग सब सो गए थे अच्छा करेंगे दिली अपका नीट्स भी पूरा करेंगे वह तो जो कई भी आना चाहेंगे तो माही जी का नमबर हम लोग डिस्क्रिक्ष socman कर सकते हैं तु ठीक है थैंक यू सब लगको तो फिल्स रैवल कंपरी माही जी एड शन्जे मां जी सब लोगको थैंक्यू सब जी एजी ओजी वजी सूनाू कॐआ हुअ अच्छ्छ्छि तो वही अप patience मन वाजी घुम सकते हैं और अपना लाइप का फूल एंजोय कर सकते हैं हम लोग यह सेकेंड टाइम आए थे लेकिन मुझे लेग रहा है यह भी होने वाला है क्योंकि यहां के मन भरता ही नहीं है लास्ते जाना रहता है तो थोड़ा तो मन को खोता है कि हम लोग को वापस जाना है पूले और कुछ भी हो हम लोग बहुत इंजॉय किये और अब जाने से पहले आप लोग को और एक बर दिखा रहे थे हैं बलकॉनी से आप मांटें दिखिए मांटें व्यूब बलकॉनी से तो हम लोग है यह पहाड के उपर और बहुत सारे होटेल्स भी यहां पर और यह बलकॉनी से आप लोग को यह व्यूव मिलने बला है और वहां दिख रहा है क्रिस्मस ट्री सायद पर यहां से पता नहीं चल रहा है पर अपना आग स से दिखने से ज्यादा अच्छा लगेगा और इधर होटेल सब है और इधर मॉंटेंज फूल अफ स्नौ फूल अफ स्नौ मॉंटेंज और यही है बस अप लोग आके काफी एंजिय कर सकते हैं यहां पर यह रहा पेल गार्डन जो कि अभी पता नहीं है आप यहां पर आते हैं जुन जूलाई आसपास सायद ना यहीं आसपास तो ठीक है गाईस मिलते हैं आगले ब्लोग वाई बाई